मरहूम रामविलास पासवान जिंदगी भर इसी बात के लिए ताने और गाली सुनते रहे कि उन्होंने अपने पूरे परिवार को राजनीतिक करियर सेट कर दिया, भाई से भाई के बच्चे तक। जो आदमी 50 साल तक भारत की राजनीति में सक्रिय रहा, उसे कुछ लोगों ने सिर्फ इसीलिए गंभीरता से नहीं लिया क्योंकि उनकी नजर में रामविलास पासवान परिवारवादी थे। जब 2019 के लोकसभा चुनाव में उनको लगा कि गिरते स्वास्थ्य की वजह से वे अपने लोकसभा क्षेत्र में समय नहीं दे पाएंगे, तो समर्थक कहते रहे कि पत्नी रीना को हाजीपुर से टिकट दे दीजिए, लेकिन उन्होंने अपने छोटे भाई पशुपति पारस को हाजीपुर सौंप दिया। भाई के लिए इससे ज्यादा मोहब्बत में अब क्या ही दिखाते। उनके इस अटूट विश्वास का परिणाम मिल गया है। छोटे भाई ने स्वर्गीय रामविलास जी की आत्मा पर इतना गहरा छुरा मारा है जिसका दर्द पूरा बिहार महसूस कर रहा है। इतना तो शर्म कर लिए होते कि भतीजा 40 दिन से टाइफाइड से पीड़ित है, हाथ में कैंडोला और बैंडेज लगाकर आपसे मिलने आया है और आप उसको अपने गेट पर प्रतीक्षा करवा रहे हैं। फिर मौका देखकर अपने ही घर से चोर की तरह भाग जाते हैं। वो तस्वीर कितनी भयावह है जिसमें चिराग तकलीफ के मारे ड्राइविंग सीट पर ही सर रखकर आंखें बंद कर लेते हैं। क्या करें, सत्ता के टुकड़े की हिस्सेदारी में नाते रिश्ते सब बेमानी हो जाते हैं। रामविलास जी की मृत्यु के बाद उनके अंतिम कर्मकांड के लिए 25 लाख रुपए भी उनकी पत्नी से मांगने पड़े आपको। अपना जो पैसा आप रखे हैं उसको छाती पर लेकर जाइएगा क्या? 5 बार अलौली से विधानसभा चुनाव जीत गए और कलेजा पर हाथ रखकर कसम खाकर बोलिए कि क्या आप अपने दम पर चुनाव जीते थे? अगर हां, तो 2010 और 2015 में भयानक रूप से कैसे हार गए? दरअसल उन चुनाव में बिहार में लोजपा के सितारे गर्दिश में थे। आज 2014 में मोदी से हाथ मिलाने का श्रेय आप खुद ले रहे हैं। उस समय आपके मुंह में कोई बेंग चला गया था क्या? नहीं पता है दुनिया को कि कैसे दंगे के साय में तब रहने वाले मोदी से रामविलास को चिराग ने ही एक वक्त मिलवाया था। ये चिराग की ही दूरदृष्टि का परिणाम था कि 2014 लोकसभा चुनाव में लोजपा का प्रदर्शन शानदार रहा। आज नीतीश कुमार को विकास पुरुष बोलकर चमचागिरी करने में आपका जी नहीं जलता है क्या? नीतीश कुमार की 10 विकास परक नीतियां बोलने को अगर आपको कह दिया जाए तो आपका हवा टाइट हो जाएगा। है हिम्मत तो बगैर रामविलास पासवान के तस्वीर के पूरा राज्य घूमकर एक बार देख लीजिए, पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में बिहार प्रदेश के अध्यक्ष के रूप में लोजपा के स्ट्राइक रेट का श्रेय आप ले रहे हैं। मोदी और रामविलास जी नहीं होते तो जनता के सामने खड़े होने की हिम्मत नहीं थी आपकी। बात करते हैं, कहते हैं कि रोज सुबह उठकर रामविलास जी की फोटो का पूजा करते हैं और बदले में उसी के बेटे को दुनिया के सामने जलील कर रहे हैं आप। नहीं पता है आपको कि शुरुआत में सड़क का जाल बिछाने के बाद धीरे धीरे नीतीश कुमार आराम तलब नेता हो गए थे। नियोजित शिक्षकों का दर्द दिखाई और सुनाई नहीं पड़ता था उनको। वो तो भला हो चिराग पासवान का, जिन्होंने पूरे बिहार में नीतीश कुमार के विरुद्ध जन आंदोलन चलाया।
सीट खुद भले नहीं जीत सके, लेकिन 40 से अधिक सीटों पर जदयू की हार के लिए मुख्य वजह वही रही। विधानसभा चुनाव की रैली में मंच पर से पब्लिक को गरियाने वाले नीतीश कुमार अगर शांत हुए हैं तो इसका श्रेय चिराग के कैंपेनिंग को जाता है। हकीकत है कि तेजस्वी यादव भले नेता विपक्ष हों, लेकिन चिराग ने असली नुकसान किया था। पूरा बिहार घूमकर Bihar first Bihari first document तैयार किए, लेकिन नीतीश कुमार ने देखने तक से उस डॉक्यूमेंट को मना कर दिया। मानो घमंड में डूबकर ये कह रहे हो कि तुम्हारे बिना हम आसानी से जीत जाएंगे। ऐसे में अच्छा लगता कि युवा लड़का खून पसीना बहाने के बाद नीतीश कुमार के पैर में गिर जाता, दलित का बच्चा नाक रगड़ कर माफी मांगता और बदले में अपना थूका हुआ चाट लेता। यही चाहते थे ना आप? स्वाभिमान शब्द सुने हैं, खैर छोड़िए, भाई सब प्लेट में परोस कर दे दिया तो कहां रीढ़ की हड्डी होगी आपकी। एक बार अपने संसदीय क्षेत्र घूम लीजिए, कोई भी पहचानता तक नहीं है आपको माननीय सांसद महोदय जी। लल्लन सिंह के चक्कर में पड़े हैं, अगला लोकसभा चुनाव के पहले ऐसा आपको दरकिनार किया जाएगा कि खुद को भी भूल जाइएगा। अभी भी थोड़ा बहुत समय है, अपनी गलती स्वीकार करिए और भतीजे को पूरे सम्मान के साथ दोबारा पार्टी का अध्यक्ष बनाइए, नहीं तो बिहार के जय जयचंद के रूप में सदियों तक अपशब्द सुनने को तैयारी कर लीजिए। और याद रहे कि आशीर्वाद यात्रा के तहत अगर चिराग पासवान पूरा बिहार घूम गए तब आपको मालूम पड़ जाएगा कि लोक जनशक्ति पार्टी क्या है और सत्ता के सिंहासन पर बैठने का आपका ये लालच यूं ही धरा का धरा रह जाएगा। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, मेरा नाम prashant rai है, बहुत बहुत धन्यवाद।